दोस्तों, अगर मैं बात करूँ जब आप साइट पे जाते हो तो वहाँ पे प्रैक्टिकल की बहुत ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि देखो जो हमें चार साल की डिग्री में पढ़ाया जा रहा है या Diploma में पढ़ाया जा रहा है, तो उसमें हमें प्रैक्टिकल देखने को नहीं मिलता है। जैसे सामने लेआउट देख रहे हो आप, खुद से पूछिए यहाँ मेरे को बताइए किस कॉलेज में प्रॉपर से लेआउट किया गया होगा। मेरे को लगता है चार साल में आपसे एक बार फील्ड पे आपको लेके गए होंगे और साठ बच्चे खड़े होंगे और आपको लेआउट समझाया होगा। तो काफ़ी दिक्कत हो जाती है बच्चों को जब साइट पे जाते हैं, कुछ पता नहीं चलता। वैसे ए आई सी टी तो कहता है कि जब चार साल की डिग्री होती है या Diploma आपका होता है तो आपको तीन चार Internship करनी ही करनी है। और मैं एक, एक चीज़ ज़रूर कहूँगा, जो अभी स्टूडेंट होंगे या फ्रेशर होंगे ना, जो अभी साइट उधर हैं कॉलेज वगैरह में, तो आपको क्या करना है, Internship मस्ट मस्ट करनी है भाई। बिना Internship के आप प्रैक्टिकल नॉलेज नहीं सीखते हो। कॉलेज में तो गारंटी है नहीं सीख पाते हो, किसी कॉन्ट्रैक्टर के पास चले जाइए या ऐसे कहीं चले जाइए, अगर पॉसिबल नहीं हो पाता है तो आपके पास मौका है कि आप ऑनलाइन Internship कर सकते हो। मैं आपको डिटेल दे देता हूँ, बाकी आप पे छोड़ता हूँ, आपको करनी है नहीं करनी वो आप पे डिपेंड होता है। लेकिन एक बार ज़रूर वीडियो कंप्लीट देख लेना, क्या क्या आपको Internship में करना चाहिए, क्या आना चाहिए, वीडियो नॉलेजेबल होगी, क्या क्या स्किल होनी चाहिए। भले एक कोर्स के बारे, एक Internship के बारे में, ट्रेनिंग के बारे में बताने वाला हूँ, लेकिन नॉलेज जरूर होगा इस वीडियो में। तो ये Internship आपको करवा कौन रहा है, ये करवा रहा है CMTI। उसके बारे में थोड़ा जान लेते हैं, थोड़ी मैं आपको बता दूं, कंग्रेचुलेट कर लेते हैं सबसे पहले नवीन जी को और चैतन्य जी को, जिनकी प्लेसमेंट हुई है, मतलब जॉब मिल गई है, काफ़ी अच्छी चीज़ होती है। कोर्स लिया था उन्होंने, उनकी प्लेसमेंट हो गई। लास्ट वीक भी दस बच्चों की प्लेसमेंट हुई थी, एक अच्छी चीज़ होती है। तो जो Internship Programme है एक मंथ का ये रहेगा, ठीक है। लिमिटेड सीट इन्होंने रखी हुई है, ज़्यादा बच्चों को नहीं लेते। और जुलाई और अगस्त बैच के लिए रजिस्ट्रेशन हो रही है और अपना जॉब एक्सपीरियंस आप ले सकते हो काम स्टार्ट करने से पहले। बाद में आपको सर्टिफिकेट भी मिलेगा जो आपको किसी इंटरव्यू में या कहीं साइट पे जाके काम आएगा। देखो ये जो इनकी फील्ड ट्रेनिंग थी, मतलब जो ऑफलाइन कोर्स था इनका Internship का, वो बच्चे विजिट किए हुए हैं डेल्टा वायर टू, मतलब बच्चे हर जगह। ये एक मार्बल फैक्ट्री थी, एमएनसी कंपनीज रहती है मोस्टली, जहाँ CMTI के बच्चे जाते हैं, वहाँ सीखते हैं एक्सपर्ट से कि कैसे कैसे काम किया जाता है। देखो ये पूरा आप समझाया जा रहा है बच्चों को, और ये सर हैं साथ में, ये इनको पच्चीस से तीस साल का एक्सपीरियंस है सर को, और जो एक्सपर्ट इनके रहते हैं सबको एक्सपीरियंस, काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस है। ये बच्चे विजिट किए हुए हैं एक एमएनसी कंपनी में, वहाँ जाके सीखा इन्होंने। और आपके पास मौका होता है, जो फील्ड ट्रेनिंग करता है उसके पास ये मौका रहता है। अगर हम बात करें CMTI के पास हंड्रेड प्लस ओपनिंग अभी पड़ी हुई है। आपके स्किल और आपके लोकेशन के हिसाब से देखा जाएगा कि आप अच्छे हो जॉब के लिए, तो आपका इंटरव्यू कंडक्ट हो सकता है। गारंटी कोई नहीं है कि कोर्स लोगे तो गारंटी कोई नहीं है कि कोर्स लोगे तो आपकी जॉब पक्की है। लेकिन अगर मैं बात करूं, ये जब Internship लॉन्च हुई थी तो थ्री थाउजेंड इसका प्राइस था और दस ऑफर, दस बच्चों के लिए ऑफर लेके आया हूँ, Coupon Code लेके आया हूँ। CMTI Coupon Code रहेगा सेवन फिफ्टी का, ये मैं आपको प्रोवाइड करूँगा, सिर्फ दस बच्चों के लिए पॉसिबल कर पाए हैं। ये हिंदी इंग्लिश में रहेगा और Construction एक्सपर्ट जो है उनके द्वारा ये कोर्स डिलीवर किया गया है।
और बहुत अच्छा मौका है आपके पास। और आप इसमें इंटीरियर डिज़ाइन और साइट मैनेजमेंट का जो कोर्स था कल आया था वो भी अच्छा रिव्यू उसका रहा। और ये बच्चों के रिव्यूज़ हैं कोर्स के बारे में, या अगर हम बात करें जिनकी प्लेसमेंट हुई है तो उन्होंने रिव्यू दिए हैं काफ़ी अच्छे। ये CMTI की जो इनका यूट्यूब चैनल है, डिस्क्रिप्शन उसका लिंक रहेगा, वहाँ जाके ज़रूर एक बार देख लीजिए। बाकी CMTI की जो ऐप है उसको डाउनलोड अगर आप करते हो, दोस्तों के साथ शेयर करते हो, तो आपको क्रेडिट पॉइंट मिलते हैं और क्रेडिट पॉइंट काफ़ी हेल्प करते हैं आपको फ्री में कोर्स लेने में। फिर नेक्स्ट बात करें इनका जो ये चीज़ काफ़ी अच्छी मेरे को इनकी लगती है हमेशा, we rise by lifting others, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो यही काम CMTI हमेशा की तरह कर रहा है। तो अगर हम बात करें, फिर मैं आपको सिलेबस दिखाता हूँ Internship का क्या रहेगा, आपको क्या सिखाने वाले, जैसे मैंने वादा किया था कि आपको बताऊंगा कि एक Internship में क्या कराया जाता है और आपके पास क्या स्किल होनी चाहिए। और मैं आपको क्लियर कर दूं, इनकी सब टाइप की ट्रेनिंग रहती है, offline training, live training, recorded training, हर टाइप की ट्रेनिंग इनकी रहती है, आप कोई भी ले सकते हो। देखो एक कोट काफ़ी अच्छा है मेरे को, don't live in the past thinking about mistake और change you made, think of your life as a book, move forward, close one chapter, open another chapter, learn from your mistake, but focus on your future not your past. देखो डिग्री में, कॉलेज में जो भी किया भूल जाओ, आगे फोकस करो, स्किल सीखो और पक्का जॉब मिलेगी और आगे आप बढ़ोगे। अभी हम चलते हैं इसकी सिलेबस की तरफ कि सिलेबस क्या रहने वाला है इसका। तो इसमें क्या है, Construction प्रोसीजर है, हाई राइज Construction के बारे में दस लेसन रहने वाली हैं। ड्राइंग रीडिंग बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये Internship में सिखाया जाएगा। बिल्डिंग को कैसे बनती है स्टार्ट से फिनिश तक वो आपको बताया जाएगा। आपको मटेरियल के बारे में पूरा, बिल्डिंग के मटेरियल जो होते हैं यूज़ होते हैं उसके बारे में पूरा बताया जाएगा। इनपुट्स जो आर्किटेक्ट के द्वारा रहते हैं प्रोजेक्ट के लिए वो आपको बताया जाएगा। Reading material for architectural role क्या रहता है प्रोजेक्ट के लिए वो बताया जाएगा। फिर आपको बिल्डिंग बाय लॉज बताए जाने वाले हैं, फार सेटबैक गाइडलाइंस, ये सब चीज़ें आपको बताई जाने वाली हैं। फिर स्टेक होल्डर कौन रहते हैं प्रोजेक्ट में, हाईवे के design, interior design and fit out management, इस Internship में ये चीज़ें आप सीखने वाले हो। हाईवे का भी सीखोगे, इंटीरियर डिज़ाइन फिट आउट्स और Construction प्रोसीजर के बारे में, मतलब आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट, आपको फील्ड का पता चलेगा कि फील्ड में होता क्या है, वो सब चीज़ें आप सीखने वाले हो। काफ़ी अच्छा रिव्यूज़ है, तो दस बच्चों के लिए कूपन है, जल्दी जाके अप्लाई कर लो, डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल चुका हूँ। Thank you.